लेकिन एफआईआर के एलिगेशन से हम केवल खान साहब और कोचिंग जो चलाने वाले हैं उन पर वस्तुतः कानून में कोई केस नहीं बनता है कि जो गिरफ्तार।
और जो Khan Sir पर जो आरोप लगाया गया है, जो पटना पुलिस ने एफआईआर दर्ज किया है, उसमें उनकी कितनी गिरफ्तारी की संभावना है सर? क्या वे जेल जा सकते हैं?
जो एफआईआर में एलिगेशन है वो मुख्य एलिगेशन जो लगाया गया है इनके अगेंस्ट में, मिस्टर खान का साहब के अगेंस्ट में, कि वीडियो जो सोशल मीडिया में है उससे खान साहब बोले कि अगर एनटीसीपी के एग्जाम कैंसिल कर दोबारा नहीं होगा तो स्टूडेंट को हम लोग हर जगह उतारेंगे।
हम्म।
यह कोई ऑफेंस क्रिमिनल आईपीसी में नहीं बनता है। इस तरह इन पर जो आरोप लगाया गया है वो वस्तुतः कानून में मान्य नहीं है। अगर इनका कहना है कि एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं होगा तो एक डिमांड था, तो हम लड़कों को कहें कि आप सब जगह उतरिएगा, ये कोई आईपीसी में ऑफेंस नहीं बनता है। और जो इस केस में जो धारा जितना लगा है उसमें केवल एक 353 आईपीसी जिसका मैक्सिमम सजा दो साल है, तो जब भी कोर्ट में खड़ा होंगे इनको बेल हो जाएगा। और सात साल से कम सजा में सुप्रीम कोर्ट डिसाइड कर दिया है कि पुलिस को उसमें नोटिस देना पड़ेगा 41 सीआरपीसी के तहत। तो जहां तक मेरे समझ की बात है, ऐसे आरोप पर खान साहब का अरेस्टिंग नहीं होगा। अरेस्ट करने के पहले पुलिस को नोटिस देना पड़ेगा और वो नोटिस पर अगर बेल बॉन्ड देंगे तो बेल हो जाएगा। ऐसे जो भी एलिगेशन है वो ऑफेंस इन पर नहीं बनता है।
अच्छा, उनको कब और कहाँ से कितने दिनों में जो है बेल मिल जाएगा सर?
जब पुलिस इनको अरेस्ट करने ही नहीं जाएगी और अरेस्ट करने के पहले नोटिस आएगा तब बेल लेने की बात है। और कोर्ट में अभी भी चाहेंगे सरेंडर करेंगे ये तो इनको कोर्ट बेल दे देगी।
कोई ऐसी उन पे संकट का ये नहीं है?
कोई संकट, कोई संकट नहीं है।
तो क्या लगता है कि ये जो पुलिस जो एफआईआर दर्ज किया है तो इसके तहत वो क्या दिखाना चाह रहे हैं?
पुलिस के मेरे समझ से समझ में नहीं आई कि अगर इन्होंने वीडियो वायरल हुआ और वीडियो वायरल में कह रहे कि अगर भविष्य में होगा तो हम लोगों को कहेंगे, तो अभी कोई भविष्य कोई घटना ही नहीं हुआ, उसके पहले इनको पर केस कैसे हो जाएगा?
हम्म। हम्म।